हेलो स्टूडेंट्स, ये वीडियो है class U.K.G के लिए सब्जेक्ट English. आज है हमारा chapter 25, use of in, on, under, behind, near and in front of. आज हम पढ़ेंगे यूज़ किस किस के, इनके, इनको हिंदी में कहते हैं में, तो हम में के यूज़ पढ़ेंगे। ऑन, ऑन को हिंदी में कहते हैं पर, पर के यूज़ पढ़ेंगे। under मतलब नीचे, नीचे के यूज़ पढ़ेंगे। behind, behind मतलब पीछे, पीछे के पढ़ेंगे। near means, near means पास, पास के पढ़ेंगे। एंड in front of और सामने के, इन सब के हम यूज़ पढ़ेंगे कि इनको कैसे कैसे यूज़ किया जाता है। आओ पढ़ें इसे। लिखा है the teddy is in the basket. जो ये टेडी है ये बास्केट में है, हिंदी में इनको कहते हैं में। तो जो टेडी दे रहा है, ये दिखा रखा है इसमें पिक्चर में, ये टेडी किसमें है, बास्केट में है। तो इसमें इनका यूज हुआ है और इनको हिंदी में कहते हैं में। तो जो टेडी है ये बास्केट में है। अगला देखो, the teddy is on the chair. अब जो टेडी है ये किस पे है, किस पर बैठा है, चेयर पे बैठा है, कुर्सी पर बैठा है। ऑन को हिंदी में कहते हैं पर। यहाँ पे पर का यूज हुआ है, ऑन का यूज हुआ है। The teddy is on the chair. जो टेडी है ये चेयर पर है। तो टेडी कहाँ रखा है, चेयर पे रखा है। अब है the teddy is under the bed. अब ये देखो जो टेडी है ये किसके नीचे है, किसके, बेड के नीचे है। तो ये बता रहे हैं the teddy is under the bed. Teddy bed के नीचे है, under मीन्स नीचे। The teddy is behind the door. अब क्या है ये, जो टेडी है ये दरवाजे के पीछे है। तो behind मतलब होता है पीछे। तो जो टेडी है behind the door, the teddy is behind the door. जो टेडी है ये दरवाजे के पीछे है, तो behind का यूज हुआ है पीछे के लिए इसमें। अब है the teddy is near the cupboard. तो जो अलमारी है ये कबर्ड है, कबर्ड के पास में है ना टेडी, देखो पास में रखा है टेडी कबर्ड के। तो near मतलब होता है पास, तो यहाँ पे near का यूज हुआ है कि जो टेडी है ये कबर्ड के पास में है। The teddy is near the cupboard. अब है देखो the teddy is in front of the fire, fireplace. अब जो आग जल रही है, ये आग जल रही है, तो जो फायर प्लेस है ना ये, तो इस जो टेडी है ये फायर प्लेस के सामने है, फायर प्लेस है और उसके सामने क्या है, टेडी। तो in front of मतलब कि सामने में, तो जो टेडी है the teddy is in front of the fireplace. Fireplace के सामने कौन है, टेडी है। तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।